हेलो गाईस आज हम बात करेंगे Redmi 8A Dual के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके Play Store Not Working Problem Solution के बारे में वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कलेजिगा बेलके आइकन को प्रेस का लेना है Play Store अगर आप लोगों के फोन में काम नहीं कर रहा है तो क्या करें सब्से पहले का इस आप लोग क्या करें Play Store को लॉंग प्रेस करें App Info पे क्लिक करें और सब्से पहले आप लोग इसका डाटा को क्लीन करें डाटा क्लीन करने के बाद काफी चांसे की प्राब्लम फिक्स हो जाएगी और अगर फिर भी प्राब्लम फिक्स नहीं होती है तो आप लोग Play Store को फिर से लॉंग प्रेस करें App Info पे क्लिक करें और यहां पे देगे बीच में एक Option हमें देखने को मिलता है Uninstall Updates का Simply हम क्लिक करके आप इसको अपडेट करेंगे Uninstall नहीं होता, अपडेट होता है अपडेट होने के बाद 100% चांसे के आप लोग की प्राब्लम फिक्स हो जाएगी और यह तरीके से आप लोग अपने फोर में Play Store की प्राब्लम को फिक्स कर सकते है ओके, I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी जाए माता दी